देखो, फाउंडेशन क्लासेस का मतलब यही होता है कि मैं आपको शुरू से लेके चलूं आखिरी तक, जो जो चीज़ आपको नहीं आती है ना वो भी आपको आनी चाहिए। अगर कोई फ्रेशर स्टूडेंट है जिसने पहले कभी नहीं पढ़ा है इंग्लिश, वो भी आके मुझे देखे तो उसको सब कुछ समझ में आना चाहिए। तो मेन वर्ब, अच्छा जय हिंद दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं Active voice Passive voice. लेकिन सबसे पहले कि दो मिनट आप मुझे ध्यान से सुनिए। Active voice Passive voice एक ऐसा चैप्टर है जो एडवांस ग्रामर चैप्टर्स में से एक है, ठीक है। और इस वीडियो में हम बेसिक्स ऑफ Passive voice सीखने वाले हैं। तो पहली बात तो आपको आज की क्लास को देखने के बाद ये पता चलेगा कि असल में हमें चैप्टर्स को पढ़ना कैसे चाहिए, हमारे यहाँ जो क्लासेस चलती हैं वो कैसे चलती हैं, हर स्टूडेंट को हर चैप्टर को कैसे पढ़ना चाहिए, जो बेसिक स्टूडेंट्स हैं जिनको चीज़ें बहुत ही शुरू से शुरू करनी है, यानी कि उनको कुछ नहीं आता शुरू से शुरू करना है, या किसी भी व्यक्ति को वे चीज़ें समझनी और सीखनी चाहिए जो उसको नहीं आती हैं, जिससे कि आगे चल के उन्हें कोई दिक्कत ना हो। तो आज की वीडियो में मैं आपको Passive voice यानी कि Active voice Passive voice के बेसिक्स सिखाने वाला हूं, और इस क्लास से आपका 70 टू 80% जो Passive voice से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं वो सॉल्व हो जाएंगी, ठीक है। यानी कि पूरा का पूरा पार्ट कहां से शुरू होता है, पहचानने से लेकर के बदलने तक और चेंज करने तक, एक वॉइस को चेंज करने तक की चीजें मैं सिखाऊंगा, और यही चीजें आगे चल के आपके पूरे चैप्टर में काम आने वाली है, ठीक है। और इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हमारे सारे सारे के सारे चैप्टर्स कैसे पढ़ने चाहिए। हमारे यहाँ क्लासेस भी इसी तरह से ही चलती है फाउंडेशन क्लासेस में। तो चलिए मेरे भाई समझ लेते हैं वॉइस और नरेशन। देखो वॉइस को हम सबसे पहले, आज की जो क्लास का टॉपिक है वो तो वॉइस ही है, Active voice Passive voice. इसमें हम इस टॉपिक को ना सेक्शनली पहले डिवाइड कर लेते हैं, कैटेगराइज कर लेते हैं। जैसे कि हम डायरेक्टली सीधे जो है Active voice Passive voice की तरफ नहीं जाएंगे, वो तरीका बिल्कुल भी सही नहीं होता। इसमें आपको दो तीन चीजें सीखनी है। जैसे सबसे पहले हम सीखेंगे बेसिक्स, और बेसिक्स जो होंगे ना, बेसिक्स ऑफ वॉइस, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है पूरे चैप्टर की। पता है क्यों? क्योंकि आगे जो कुछ भी आप सीखने वाले हो वो सारा का सारा इसी चीज से रिलेट करता हुआ है। अगर आपको ये बेसिक्स क्लियर नहीं है वॉइस के, तो आगे जो कुछ भी मैं कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा वो इजीली आपको समझ में नहीं आएंगे, आ तो जाएंगे, इजीली नहीं आएंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे बेसिक्स ऑफ वॉइस, और उसके बाद हमारे कॉन्सेप्चुअलाइजेशन, ठीक है, उसके बाद हमारे कॉन्सेप्ट्स होंगे। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, डायरेक्ट कॉन्सेप्ट्स नहीं पढ़ेंगे, हम सबसे पहले बेसिक्स ऑफ वॉइस यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ ऊपर एक हेडिंग बनाएंगे बेसिक्स, ठीक है। और ये बेसिक जो नॉलेज है ना, ये बहुत ज़रूरी है।
वॉइस की जो बेसिक नॉलेज है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आगे जो कुछ भी आप पढ़ने वाले हो उसके लिए, ठीक है। तो मेरे भाई चलिए शुरू कर लेते हैं। देखो बेसिक्स में तीन चार चीज़ें हैं। पहला कि आपको वॉइस पहचानना आना चाहिए, दूसरा आपको उसका फॉर्मेट पता होना चाहिए, यानी कि वॉइस चेंज कैसे करते हैं, तीसरा किस किस तरह के सेंटेंसेस को ही आप वॉइस में, मतलब एक सेंटेंस का वॉइस चेंज कर सकते हैं, किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है वॉइस को चेंज करने के लिए। उसके बाद आपके कॉन्सेप्ट्स आएंगे कि भैया ये कॉन्सेप्ट अगर आता है, मतलब इस तरह की सिचुएशन अगर बनती है सेंटेंस में, तो इसका passive voice कैसे बनेगा। जैसे नरेशन में होता है वैसे ही वॉइस में होता है। तो कॉन्सेप्ट्स तक हम नहीं पहुंचेंगे, सबसे पहले हम शुरुआत कर लेते हैं बेसिक्स। देखो बेसिक्स में सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं क्या चीज़, पहचान। सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे भाई, पहचान, आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन, ठीक है मेरे भाई, हाँ जी। जैसे अगर हम बात कर लेते हैं <clears throat> कि अगर कोई सेंटेंस लिखा हुआ है, जैसे मैंने कहा he is teaching, he is teaching the students, he is teaching the students. अब आपको क्या करना है, मैंने कहा भाई ये जो सेंटेंस लिखा हुआ है आपको बस ये बताना है कि इसका वॉइस कौन सा है, आपको बस ये बताना है कि इसका वॉइस कौन सा है, ये Active voice है कि passive voice है, ठीक है। जैसे मैंने कहा he is teaching the students. अब आपको अगर बताना है कि ये कौन सा वॉइस है, Active voice है या passive voice, तो उससे पहले आपको सेंटेंस का क्लासिफिकेशन आना चाहिए। क्लासिफिकेशन का मतलब होता है कि सेंटेंस के अंदर जो जो भी शब्द इस्तेमाल किए गए हैं उनका पार्ट्स ऑफ स्पीच, कौन से टॉपिक से रिलेट करते हैं, इनका काम क्या होता है, ये सब आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले हम क्लासिफिकेशन करते हैं। जैसे यहाँ जो ही है ये है आपका सब्जेक्ट, ये जो इज है ये है आपकी हेल्पिंग वर्ब, या फिर आप कह सकते हैं ऑक्सिलरी वर्ब, दोनों का मतलब सेम होता है, ठीक है। ऑक्सिलरी वर्ब या फिर आप कह सकते हैं हेल्पिंग वर्ब, ठीक है, दोनों का मतलब सेम होता है। यहाँ पे लिख लेना ऑक्सिलरी वर्ब, ऑक्सिलरी वर्ब या हेल्पिंग वर्ब, दोनों का मतलब सेम होता है, दोनों का मतलब होता है सेम, सहायक क्रिया, सहायक क्रिया, दोनों का मतलब होता है सहायक क्रिया। ठीक है मेरे भाई, चलिए ऐसे ही यहाँ पे जो टीचिंग है ये क्या है सर? ये है आपकी मेन वर्ब। मेन वर्ब का क्या मतलब होता है सर? यहाँ पे लिख लो ऊपर, मेन वर्ब। मेन वर्ब का मतलब होता है मेन वर्ब, फुल फॉर्म तो होती है मेन वर्ब। यहाँ से हटाओ इसको, जगह नहीं है, यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। मेन वर्ब पूरी चीज़ है साथ। देखो फाउंडेशन क्लासेस का मतलब यही होता है कि मैं आपको शुरू से लेके चलूं आखिरी तक, जो जो चीज़ आपको नहीं आती है ना वो भी आपको आनी चाहिए। अगर कोई फ्रेशर स्टूडेंट है जिसने पहले कभी नहीं पढ़ा है इंग्लिश, वो भी आके मुझे देखे तो उसको सब कुछ समझ में आना चाहिए। तो मेन वर्ब, अच्छा <clears throat> मेन वर्ब का मतलब होता है, फुल फॉर्म में होता है मेन वर्ब। और ये मेन वर्ब होती क्या है इसको समझ लो भैया। मेन वर्ब का मतलब होता है एक्शन, एक्शन यानी कि एक क्रिया, ठीक है, क्रिया, क्रिया की मतलब जैसे भी जो भी आप क्रिया कर रहे हैं, जैसे कि मैं अभी क्या काम कर रहा हूं, पढ़ा रहा हूं, तो पढ़ाना एक क्रिया है, एक्शन है। आप क्या कर रहे हो? आप पढ़ रहे हो। मैं बोल रहा हूं, बोलना क्या है? एक एक्शन है। मैं लिख रहा हूं, लिखना क्या है? एक एक्शन है। मैं चल रहा हूं, चलना क्या है? एक एक्शन है, क्रिया है, मेन वर्ब है। मेन वर्ब का मतलब जो मेन एक्शन होता है। मैं बोल रहा हूं, मैं पढ़ा रहा हूं, मैं चल रहा हूं, है ना, जाना, आना, गाना, खाना पीना, उठना बैठना, दौड़ना, बोलना, जितने भी एक्शंस होते हैं उन्हीं को मेन वर्ब कहते हैं, ठीक है। चलो, मेन वर्ब का मतलब होता है एक्शन। हर एक चीज को इंडिविजुअली समझते चलना, ठीक है, कि कौन सी चीज क्या होती है, सब कुछ आना चाहिए, हर एक छोटी चीज आना चाहिए आपको, ठीक है भाई। चलो अब इसको आगे बढ़ो। मेन वर्ब का मतलब होता है एक्शन, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसके बाद एक्शन के बाद हमारा होता है ऑब्जेक्ट। ये पूरा ऑब्जेक्ट है। अब ऑब्जेक्ट की जगह पर क्या आता है सर? ऑब्जेक्ट की जगह पर या तो आ सकता है एक नाउन या आ सकता है एक प्रोनाउन, ठीक है। और यहां ऑब्जेक्ट भी एक से ज्यादा चीजों से मिलके बना हो सकता है, जैसे कि स्टूडेंट क्या है, एक नाउन है, और ये क्या है, ये एक आर्टिकल है। आर्टिकल नाउन के साथ जुड़ा हुआ है, इसका मतलब है कि ये ऑब्जेक्ट ही हो सकता है, ठीक है मेरे भाई, हाँ जी। और अगर किसी सेंटेंस में प्रेपोजिशन के बाद अगर कोई ऑब्जेक्ट जुड़ा हो तो वो ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता, मतलब प्रेपोजिशन के बाद अगर कोई नाउन लगा होगा तो वो ऑब्जेक्ट नहीं हो सकता। अभी आगे जी चल के सब कुछ पता चल जाएगा। ऐसे ही हमारा सब्जेक्ट की जगह पे भी, जैसे ऑब्जेक्ट की जगह या तो नाउन या प्रोनाउन आ सकता है, ठीक है, ऐसे ही सब्जेक्ट की जगह पर भी नाउन या प्रोनाउन आ सकता है, नाउन या फिर प्रोनाउन, नाउन या फिर प्रोनाउन। ठीक है मेरे भाई, ना तो सब्जेक्ट की जगह आप कुछ और लगा सकते हैं, जैसे कि एडजेक्टिव, एडवर्ब नहीं लगा सकते, ऐसे ही ऑब्जेक्ट की जगह पर भी आप कुछ नहीं लगा सकते। ठीक है मेरे भाई, अब मैंने कहा कि इस सेंटेंस के अंदर मुझे सर आप ये बताइए कि इस सेंटेंस के अंदर ये जो एक्शन है, ये जो एक्शन है यानी कि जो क्रिया है, ये जो एक्शन है यानी कि जो क्रिया है, इसको कौन कर रहा है? भाई जो एक्शन है, जो एक्शन हो रहा है उसको करने वाला भी तो होगा। तो इस एक्शन का जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट वो कौन है? ही। कौन है? ही। अगर सब्जेक्ट आपका डूअर है, डूअर यानी कि कौन होता है? करने वाला। डूअर का मतलब होता है करने वाला। उस एक्शन को करने वाला अगर सब्जेक्ट है, अगर सब्जेक्ट ही उस एक्शन को कर रहा है, यानी कि करने वाला डूअर जो है वो सब्जेक्ट ही है, तब तो ये आपका हो जाता है Active voice, क्योंकि डूअर का मतलब होता है Active voice. डूअर का मतलब होता है जो कर रहा है। जैसे कि मैं आपको पढ़ा रहा हूं, तो पढ़ाने का काम अगर मैं ही कर रहा हूं, सब्जेक्ट कर रहा, I am teaching you, तो मैं काम को करने वाला हो गया। काम हो रहा है और मैं कर रहा हूं, मैं करने वाला हूं, मैं डूअर हूं। डूअर एक्शन, डूअर एक्शन। अगर एक्शन को सब्जेक्ट के द्वारा किया जा रहा है, यानी कि इस सेंटेंस का जो सब्जेक्ट है वो एक्टिव है, तभी तो काम को कर पा रहा है। अगर मैं सो जाऊं तो आपको कोई पढ़ाएगा? नहीं पढ़ाएगा। समझ रहे हो ना? तो जब सब्जेक्ट डूअर होता है, जब सब्जेक्ट काम को करता है, तो फिर डूअर मतलब होता है करने वाला, यानी कि करता, तो वो Active voice होता है। अगर सब्जेक्ट नॉन डूअर हो जाए, जैसे कि यही सेंटेंस को मैं ऐसे लिख दूं, he is taught by the teacher, इसको पढ़ाया गया है, ठीक है, एक टीचर के द्वारा। तो आप यहां पे फिर से देखो, ये सब्जेक्ट है, ये हेल्पिंग वर्ब है यानी कि ऑक्सिलरी वर्ब है, सहायक क्रिया है, ये मेन वर्ब है, ये आपकी प्रेपोजिशन है और ये आपका ऑब्जेक्ट है। ठीक है, ये प्रेपोजिशन है और ये आपका ऑब्जेक्ट है, ये आर्टिकल है और ये आपका नाउन है। सब कुछ है इसमें भी, बस इसमें फर्क है तो किस चीज़ का कि यहाँ पे ये जो एक्शन है ना, ये जो एक्शन है, टॉट क्या है भैया? टीच की थर्ड फॉर्म है। टॉट क्या है? एक्शन है, यानी कि क्रिया है। लेकिन ये जो क्रिया है वो किसके द्वारा की जा रही है? इसमें हमारा ऑब्जेक्ट डूअर है और इसमें हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो नॉन डूअर है।
जरा ध्यान से सुनना। नॉन डूअर का मतलब होता है ना करने वाला, ना करने वाला। ऐसे ही यहां पे जो ही है ना, ये सब्जेक्ट तो है बट ये नॉन डूअर है, ये काम को कर नहीं रहा है, ये है नॉन डूअर, यानी कि ना करने वाला, ना करने वाला। बात को समझ रहे हो? बात को समझ रहे हैं जरा? यानी कि इस वाले सेंटेंस में और उस वाले सेंटेंस में कितना फर्क है? इसमें इतना फर्क है कि यहाँ पे जो एक्शन हो रहा है वो सब्जेक्ट के द्वारा किया जा रहा है, यहाँ पे जो एक्शन हो रहा है वो सब्जेक्ट के द्वारा नहीं किया जा रहा है, बल्कि इस सब्जेक्ट के ऊपर इस एक्शन को किया जा रहा है ऑब्जेक्ट के द्वारा। यानी कि नीचे वाले सेंटेंस में देखोगे तो ऑब्जेक्ट काम को कर रहा है और सब्जेक्ट काम को नहीं कर रहा है। ऑब्जेक्ट के द्वारा काम सब्जेक्ट के ऊपर हो रहा है, यहां सब्जेक्ट के द्वारा काम ऑब्जेक्ट के ऊपर हो रहा है। जब सब्जेक्ट के द्वारा काम ऑब्जेक्ट के ऊपर होता है, सब्जेक्ट के द्वारा ऑब्जेक्ट के ऊपर होता है, तो इसमें सब्जेक्ट हमारा एक्टिव हो जाता है, डूअर हो जाता है, तो वो Active voice होता है। जब हमारा सब्जेक्ट नॉन डूअर होता है, यानी कि वो एक्टिव नहीं होता है, तो फिर वो पैसिव हो जाता है। पैसिव का मतलब होता है बेजान, पैसिव का मतलब होता है बेजान। एक्टिव मतलब सक्रिय, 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 और पैसिव का मतलब निष्क्रिय, सक्रिय और निष्क्रिय। सक्रिय का मतलब होता है जिसमें जान होती है, जैसे कि अभी मैं काम कर रहा हूं तो मेरे अंदर जान है, मैं एक्टिव हूं, मैं काम को कर सकता हूं, मैं फुर्ती में हूं, मैं उस काम को करने के लायक हूं। बट जब मैं पड़ा रहूंगा, मर जाऊंगा, सो जाऊंगा, मतलब मैं पैसिव हो गया, आलसी। पैसिव का मतलब आलसी, एक्टिव का मतलब जानदार। ठीक है, तो अब आपको इतना समझ में आ गया कि अगर सब्जेक्ट, यानी कि अगर आप पहचानना चाहते हैं तो सिंपल सी चीज है, अगर सब्जेक्ट, अगर सब्जेक्ट डूअर हो, यानी कि काम को करने वाला हो, तो एक्टिव, और अगर नॉन डूअर हो, और अगर नॉन डूअर हो तो पैसिव। पहचान में आ गया? अगर सब्जेक्ट डूअर हो तो एक्टिव, नॉन डूअर हो तो पैसिव। इंग्लिश में समझना चाहते हैं, if subject is doer then active voice, If subject is non doer then passive voice. Short में लिखा है मैंने, इसमें डेफिनेशन नहीं लिखा है पूरी, तो आप हिंट से समझ लेना, इसमें कोई ग्रामेटिकल रूल मत लगाने लग जाना, डेफिनेशन नहीं है, ये सिर्फ हिंट है, ठीक है ना। हाँ जी, ये कोई हिंट है, ये कोई वो नहीं है कि डेफिनेशन आप इसमें ग्रामेटिकल गलती ढूँढने लग जाओ, क्योंकि ये स्ट्रक्चर है, ये कोई सेंटेंस नहीं है, फ्रेज लिखा हुआ मैंने, ठीक है। अगर आपका सेंटेंस का सब्जेक्ट डूअर है तो Active voice है, नॉन डूअर है तो passive voice है, बस सिंपल। अभी मैंने आपको ये सिखाया कि how to identify a voice in a sentence या ऑफ अ सेंटेंस, कि ये सेंटेंस कौन से वॉइस में है, Active voice में है या passive voice में, इसको कैसे पहचानते हैं मैंने आपको बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और, उम्मीद करते हैं कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। चलिए अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। जैसे कि इसमें सर पहचानते कैसे हैं, जैसे मान लो कि डूअर है या नॉन डूअर है, ठीक है। <clears throat> हाँ देखो, मैं एक ना परसेंटेज के हिसाब से आपको एक फॉर्मेट बना के सिखाता हूँ। जैसे अगर एक पैटर्न मैं बता देता हूँ, यहाँ पे पैटर्न, पैटर्न क्या है देखो, अगर आपको पहचानना है तो इसका एक सेकंड पार्ट में बता देता हूँ। जैसे जो हमारा सेंटेंस है ना, इसका subject, subject should be, subject should be hundred percent, hundred percent, ठीक है, हाँ जी, यानी कि सब्जेक्ट हमारा हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। अभी देखो, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, मेरी बात जरा ध्यान से सुनना। कुछ बच्चे क्या करते हैं, क्लास को बीच में ही छोड़ देते हैं कि सर मुझे समझ में नहीं आ रहा। नहीं नहीं नहीं, ये गलती बिल्कुल मत करना। क्लास आप आखिरी तक देखो, पूरी क्लास जब तक खत्म नहीं होती है, और देखना गारंटेड आपको सब कुछ, जो कुछ भी मैंने सिखाया सब कुछ समझ में आएगा। At the end of the class आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, सब कुछ जो कुछ भी मैं क्लास में, ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि आपको समझ में ना आए। ए टू जेड जो कुछ भी मैं, चाहे मैं फारसी बोलूं वो भी आपको समझ में आएगा, लेकिन सुन लेना आखिरी तक, जब तक आखिरी तक क्लास को देखोगे सब कुछ समझ में आ जाएगा, टेंशन मत लेना। शुरुआत में मैं क्या लिख रहा हूं उससे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। अब कुछ लोग क्या करते हैं कि मान लीजिए सर ऐसा तो नहीं है कि सब्जेक्ट हमारा आ, लिविंग होगा, लिविंग होगा यानी कि इंसान होंगे, लिविंग होंगे वही डूअर होंगे, या नॉन लिविंग होंगे वो नॉन डूअर होंगे, ऐसा तो नहीं है। नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। आपका सब्जेक्ट लिविंग भी हो सकता है, नॉन do non living भी हो सकता है। नॉन लिविंग भी डूअर होते हैं, ऐसी बात नहीं है। पेन ये भी डूअर हो सकता है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि नॉन लिविंग लिविंग का इससे कोई कनेक्शन नहीं है। हो सकता है आपका सब्जेक्ट, जैसे मान लीजिए आपका जो सब्जेक्ट है, हो सकता है कि वो लिविंग हो और डूअर हो। हो सकता है आपका सब्जेक्ट जो है, सब्जेक्ट जो है वो नॉन लिविंग हो, नॉन लिविंग हो। इस पैटर्न को समझने के लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, है ना, और नॉन डूअर हो। कुछ लोग समझते हैं क्या कि सर ऐसा तो नहीं है कि नॉन लिविंग होते हैं, ज्यादातर केस में ऐसा ही होता है कि नॉन लिविंग जो होते हैं वो नॉन डूअर होते हैं, लेकिन Active voice और passive voice का डूअर नॉन डूअर अलग होते हैं, passive voice के डूअर और नॉन डूअर अलग होते हैं, Active voice के डूअर और नॉन डूअर अलग होते हैं। तो ध्यान से सुनना, मैं कोई भी फारसी बोल रहा हूं तब भी आपको सब कुछ समझ में आएगा, टेंशन मत लेना भाई, बस मैं बार बार कह रहा हूं। मान लीजिए आपको पता करना है कि सर ये Active voice है तो कैसे पता करेंगे, और अगर आपको पता करना है कि सर ये passive voice है तो कैसे पता करेंगे। अब देखो passive voice है तो भी हंड्रेड परसेंट होना चाहिए और Active voice है तब भी हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। अगर आपका Active voice है तो इसमें जो है जैसे नाइन्टी परसेंट और टेन परसेंट, नाइन्टी परसेंट और टेन परसेंट, ठीक है भाई, ये पैटर्न रखो। अब इसमें से आप जो कुछ भी जोड़ के हंड्रेड परसेंट कर दोगे और जिसकी तरफ से परसेंटेज ज्यादा होगा, जिसकी तरफ से परसेंटेज ज्यादा होगा, ठीक है, वही होगा आपका वॉइस, वही वाला वॉइस आपका सही होगा। उल्टा कर दिया मैंने, कोई दिक्कत नहीं, उल्टा नहीं है तो सही। जैसे यहाँ पे दस दस परसेंट लिख लो, ठीक है, और यहाँ नाइन्टी परसेंट। देखो जरा, बहुत अच्छा पैटर्न है, ठीक है ना। ऐसे यहाँ पे भी दस परसेंट और यहाँ पे नाइन्टी। देखो अब आप कई तरह से जो है हंड्रेड परसेंट बना सकते हैं। जैसे एक तो ऐसे हो सकता है कि आप इन दोनों को जोड़ दो तो हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, ठीक है, हंड्रेड हो गए। आप इन दोनों को जोड़ दो तब भी हंड्रेड हो जाएगा, हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? और कोई तरीका है हंड्रेड परसेंट करने का? इन दोनों को जोड़ दोगे तो हंड्रेड परसेंट नहीं है, या इन दोनों को जोड़ोगे तो हंड्रेड परसेंट नहीं है, इन दोनों को जोड़ोगे तो हंड्रेड परसेंट नहीं हो पाएगा, इन दोनों को जोड़ोगे तो हंड्रेड परसेंट नहीं हो पाएगा, है कि नहीं? यानी कि दो ही तरह से। अब देखो जिसके परसेंटेज ज्यादा होंगे वॉइस वही होगा, जिसका जिसका परसेंटेज जिसका परसेंट ज्यादा वही वॉइस होगा, वही वॉइस होगा। अब देख लेते हैं, जैसे मैंने कहा कि मान लीजिए सर एक सेंटेंस लिखता हूं, जैसे सेंटेंस लिखता हूं, ठीक है, जैसे मैंने कहा he is beating, he is beating me, या he is beaten by me, ठीक है, हाँ, He eats mango और mango is eaten by him. यहां पे मैंने चार सेंटेंसेस लिख दिए, जरा ध्यान से देखना मेरे भाई। चार सेंटेंस लिखे हैं, चार में से दो Active voice हैं, दो passive voice हैं। वेरी गुड मॉर्निंग। दो Active voice हैं, दो passive voice हैं, और दो सेंटेंस में हमारा लिविंग नाउन है, लिविंग सब्जेक्ट है, दो में नॉन लिविंग है। ठीक है, अब हम सारे के सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई करके देखते हैं कि कैसे पता करते हैं। ठीक है, जैसे हमने कहा कि ही इज बीटिंग मी, तो इसमें आप देखोगे ये कौन सा वॉइस है, मैंने बताया था कैसे पता करते हैं, पता करना आना चाहिए आपको, मैंने सिखा दिया एक बेसिक वाला पार्ट। ये चीज़ एडवांस अगर आपको समझ में आती है, अच्छी लगती है तो रखिएगा, नहीं अच्छी लगे तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है ना, यहाँ पे जो हमारा सब्जेक्ट है ये डूअर है और ये लिविंग भी है, तो इसके कितने परसेंटेज हो गए भैया? लिविंग दस परसेंट प्लस डूअर है नाइन्टी परसेंट, यानी कि ये क्या हो गया, हंड्रेड परसेंट हो गया। हंड्रेड परसेंट मतलब किसका हंड्रेड परसेंट भाई, इन दोनों को जोड़ देंगे तो Active voice हो गया। क्या हो गया ये, Active voice हो गया, यानी कि ये हो गया आपका Active voice. अच्छा दोबारा से देख लो, ये जो है ना ही इज बीटन, मतलब इसको पीटा जा रहा है मेरे द्वारा, यानी कि ये लिविंग तो है, ये लिविंग तो है बट नॉन डूअर है, क्योंकि इस काम को कर नहीं रहा, ये इस काम को कर नहीं रहा। तो भाई देखो लिविंग है यानी कि दस परसेंट लिविंग तो है बट नॉन डूअर है, नॉन डूअर यानी कि नाइन्टी परसेंट प्लस नाइन्टी हो गया हंड्रेड, हो गया हंड्रेड। लेकिन हंड्रेड में ये जो है ना, ये नॉन डूअर का परसेंटेज ज्यादा है, नॉन डूअर का परसेंटेज मतलब पैसिव का परसेंटेज ज्यादा है, तो ये हो जाएगा आपका passive voice. Passive voice अगर नहीं पता चल रहा है तो ये देख लो, नॉन डूअर का परसेंटेज ज्यादा है भाई, लिविंग का परसेंटेज कम है, समझ गए? इसका मतलब ये passive voice हो गया, जिसका परसेंटेज ज्यादा है इसमें तो पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट ही Active voice का है। अब हो सकता है जैसे कि सब्जेक्ट आपका लिविंग हो, सब्जेक्ट आपका लिविंग है, कोई दिक्कत नहीं, चलो चलेगा भाई, लिविंग के दस नंबर मिल गए इसको। ईट्स मैंगो मतलब वह आम खाता है, वह आम खाता है, यानी कि सब्जेक्ट डूअर भी है, लिविंग है प्लस डूअर है, लिविंग है प्लस डूअर है, यानी कि नाइन्टी और मिल गए, लिविंग है प्लस डूअर है, दस plus ninety is equal to hundred, यानी कि ये हो गया आपका Active voice. दोनों ही परसेंटेज Active voice के भैया। अब नीचे वाला देखो नॉन लिविंग है, कैसा है, नॉन लिविंग है, नॉन लिविंग है दस परसेंट, नॉन लिविंग है तो दस परसेंट, ठीक है, इज ईटन बाय हिम। अब इस पे नॉन डूअर है प्लस नॉन डूअर है, क्योंकि ये काम को कर नहीं रहा, एक तो नॉन लिविंग है प्लस नॉन डूअर है, यानी कि 90। अब ये भी 10% प्लस 90 यानी कि ये हो गया 100, 100% हो गया। अब परसेंटेज जो है किसके ज्यादा है, नॉन लिविंग है प्लस नॉन डूअर, यानी कि दोनों ही परसेंटेज किसके हैं, passive voice की, यानी कि ये भी आपका passive voice हो गया। आप अगर नहीं पहचान पा रहे हैं उस तरीके से तो आपके पास एक और मेथड है ये वाला, कि आपका जो सब्जेक्ट है वो कैसा होना चाहिए, 100% होना। ये एक टेक्निकल प्रोसेस है पहचानने का। अगर आपको ये चीज समझ में नहीं भी आए कि सब्जेक्ट अगर आपका लिविंग है और डूअर है तो भी आपका वो Active voice होगा। हो सकता है लिविंग हो और नॉन डूअर हो, ठीक है। मान लो सब्जेक्ट डूअर है, सब्जेक्ट काम को कर तो रहा है और नॉन लिविंग है, एक परसेंट केस में ऐसा नहीं है ना, ऐसा कोई हुआ नहीं ना। चलो यहां पे बना देता हूं ऐसा सेंटेंस, जैसे नॉन लिविंग हो, जैसे मैंने कहा आ, ऐसा एक नॉन लिविंग सेंटेंस में बना देता हूं, ठीक है। जैसे मैंगो, मैंगो स्मेल्स या टेस्ट्स, टेस्ट्स स्वीट। अब इसमें क्या है देखो, इसमें आपका नॉन लिविंग भी है, ये मैंगो जो है ये टेस्ट में कैसा लगता है, स्वीट लगता है, यानी कि ये हमारा नॉन लिविंग भी है, क्या है, नॉन लिविंग भी है, ठीक है। अब नॉन लिविंग के कितने मिलेंगे भाई, दस नंबर, दस नंबर मिल गए। और ये काम को कर भी रहा है, डूअर भी है, क्योंकि भाई इसमें टेस्ट ये खुद ही तो दे रहा है, खुद ही तो देगा, यानी कि डूअर भी है। अब डूअर कितने, नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट। अब नाइन्टी परसेंट ज्यादा है, वो भी Active voice के, तो ये सेंटेंस Active voice हो गया। मतलब ऐसा नहीं है कि नॉन लिविंग सब्जेक्ट वाले सेंटेंस Active voice नहीं होते। देख लो नॉन लिविंग है बट Active voice है, क्योंकि ये जो 90% है वो Active voice के हैं, डूअर है ना भैया, अगर डूअर है तो फिर तो Active voice होगा ही, ठीक है। इसका अगर passive voice बनाओगे ना, मैं सिखाऊंगा मैंगो टेस्ट स्वीट का passive voice कैसे बनता है, ये मैं आखिरी में बताऊंगा धीरे धीरे। अभी तो मैं, मैं सिर्फ आपको पहचानना बता रहा हूं। ये पहचान लिया आपने, सिर्फ पहचान पहचान चल रही है अभी। अब आगे चलते हैं, बताओ कितने लोगों को ये वाली चीज समझ में आ गई है, इज दैट क्लियर? अगर समझ में नहीं भी आई है तो ये आपका सेकंड पार्ट है, अगर आपको समझ में आता है तो भी अच्छी बात है, नहीं भी आता है तो दो तरीके हैं, दो चीजें हैं। एक तो आप इसको दोबारा देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा, अगर नहीं भी आया होगा तो, वैसे आ गया होगा, और फिर भी ना आए तो भी कोई दिक्कत नहीं। मैंने आपके लिए ये जो पैटर्न बताया ना, ये वाला पहचानने का तरीका, वही चीज वहां पे बताई, वही चीज यहां पे बताई, वो थोड़ा टेक्निकल है, ये थोड़ा बेसिक है। बस आपका सब्जेक्ट अगर डूअर है, चाहे वो लिविंग हो या नॉन लिविंग हो, बात खत्म। डूअर है तो Active voice, नॉन डूअर है तो passive voice, बस मतलब सब्जेक्ट अगर काम को कर रहा है तो Active voice, सब्जेक्ट पर अगर काम हो रहा है या वो खुद नहीं कर रहा है तो passive voice. That's it, बस और कुछ नहीं है, इतना ही है। तो दोनों में से जो भी चीज़ आपको समझ में आ जाए, ठीक है। अब आ जाते हैं थोड़ी सी दूसरी चीज़, जैसे कि मैंने कहा एक सेंटेंस, ठीक है, एक और चीज़ है, बेसिक्स में ही चल रहा है अभी भी। जैसे मैंने एक सेंटेंस कहा कि ही इज टीचिंग यू या them, he is teaching them, वो उनको पढ़ा रहा है, ठीक है भाई। तो इसमें आप देखोगे ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपकी ऑक्सिलरी वर्ब है, और ये आपका जो है मेन वर्ब है यानी कि एक्शन है, मेन वर्ब यानी कि एक्शन है, ठीक है। और दैम है आपका ऑब्जेक्ट, दैम है आपका क्या, ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट है आपका डूअर, क्योंकि इस काम को कर रहा है, डूअर है, एक्शन करने वाला है भैया, पढ़ाने का काम ही तो कर रहा है, यानी कि ये वॉइस कौन सा हो गया भैया, Active voice हो गया। कौन सा वॉइस, ये Active voice हो गया, ठीक है। चलो एक और सेंटेंस मैंने बना, बता दिया, he is going, he is going to school, he is going to school, ठीक है ना। तो आप देखोगे यहाँ पे जो ही है ये आपका सब्जेक्ट है, ये जो इज है ये आपकी ऑक्सिलरी वर्ब है यानी कि हेल्पिंग वर्ब है, गोइंग जो है वो आपका मेन वर्ब है यानी कि एक्शन है, ठीक है, और ये आपका सब्जेक्ट डूअर भी है। लेकिन यहाँ पे जो टू है ना, ये आपका टू स्कूल जो है वो ऑब्जेक्ट नहीं है। ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट नहीं है, ये ऑब्जेक्ट नहीं है, इसको कहते हैं एडवर्ब, एडवर्ब ऑफ प्लेस। एक ऐसा एडवर्ब जो प्लेस को बताता है। कैसे पता चला सर? यहाँ पे टू जो है वो एक प्रेपोजिशन है और प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है ये स्कूल, ये स्कूल नाउन है, यानी कि यहाँ पे ये इस ऑब्जेक्ट का काम तो कर रहा है बट ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ये इस वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं है। यानी कि एक तो होता है वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट, वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट आता है, एक होता है वर्ब के बाद प्रेपोजिशन प्लस ऑब्जेक्ट। तो याद रखना ये जो प्रेपोजिशन प्लस ऑब्जेक्ट होता है ये असल में इस वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं होता।
आपको अजीब सा लग रहा होगा समझने में। दो तरह के ऑब्जेक्ट होते हैं, वर्ब के बाद भी ऑब्जेक्ट आता है, प्रेपोजिशन के बाद भी ऑब्जेक्ट आता है। ठीक है, ऐसे समझो, प्रेपोजिशन के बाद में भी, प्रेपोजिशन के बाद अलग ऑब्जेक्ट होता है। ठीक है, अगर हम बात करें इस पूरे की, प्रेपोजिशन प्लस ऑब्जेक्ट, तो ये एडवर्ब का काम कर जाता है 99%। ठीक है, हाँ जी। और ये जो वर्ब का ऑब्जेक्ट है, ये इस वर्ब का, वर्ब के बाद जो ऑब्जेक्ट आता है वो वर्ब का ही ऑब्जेक्ट होता है, यानी कि ये जो एक्शन होगा वो उस ऑब्जेक्ट पे होगा। ठीक है, यहां अगर वर्ब लिखी होगी प्रेपोजिशन से पहले, इस वर्ब का इस ऑब्जेक्ट से, प्रेपोजिशन प्लस ऑब्जेक्ट से कोई कनेक्शन नहीं होना है। ठीक है मेरे भाई, हाँ जी। तो subject, auxiliary verb, main verb but not object, subject, auxiliary verb, main verb but object. यहां ऑब्जेक्ट है और ये जो ऑब्जेक्ट है इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है, इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है ये, ठीक है, लेकिन यहां पे इस वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं है। ये जो ऑब्जेक्ट है वो इस वर्ब का नहीं है। ये स्कूल जो नाउन है वो गोइंग का ऑब्जेक्ट नहीं है, यानी कि गोइंग वाला काम जो है वो स्कूल पे नहीं हो सकता। तो ऐसा क्या है कि यहां पे ऑब्जेक्ट है और यहां पे नहीं। देखो ये जो वर्ब होती है ना, ये जो एक्शन होते हैं, यानी कि मेन वर्ब, इसको समझ लो। यहां पे जो मेन वर्ब होती है, मेन वर्ब यानी कि एक्शन, मेन वर्ब यानी कि एक्शन, दो टाइप के होते हैं, दो टाइप के एक्शन होते हैं। एक होती है ट्रांजिटिव वर्ब, एक होती है ट्रांजिटिव वर्ब और एक होती है इंट्रांजिटिव वर्ब, एक होती है इंट्रांजिटिव वर्ब, ठीक है, एक होती है ट्रांजिटिव वर्ब और एक होती है इंट्रांजिटिव वर्ब। अब देखो सर, ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है समझना जरा। जो ट्रांजिटिव वर्ब होती है वो अपने साथ ऑब्जेक्ट लेती है, यानी कि ये जो एक्शन होगा, ये भी एक्शन है, ये भी एक्शन है और ये भी एक्शन है, एक्शन दोनों ही है। बट यहां पर जो ट्रांजिटिव वर्ब होगी, यानी कि जो ट्रांजिटिव एक्शन होगा वो अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर होता है, लेकिन इंट्रांजिटिव वर्ब जो होती है वो अपने साथ ऑब्जेक्ट ही नहीं लेती है, यानी कि ये जो एक्शन होगा वो इस ऑब्जेक्ट के ऊपर नहीं होगा। ठीक है जी, वो इस ऑब्जेक्ट के ऊपर नहीं होगा, समझ गए। यानी कि जो ट्रांजिटिव एक्शन है वो ऑब्जेक्ट के ऊपर होता है, इसीलिए उसके बगल में ऑब्जेक्ट का आना कंपलसरी है। लेकिन अगर कोई वर्ब इंट्रांजिटिव है तो वो किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर नहीं होता, वो एक्शन किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर नहीं होता, यानी कि उसके बगल में ऑब्जेक्ट आना कंपलसरी नहीं है।
इससे ये पता चलता है कि ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब की डेफिनेशन क्या होती है। वे वर्ब जो अपने साथ ऑब्जेक्ट लेती हैं उनको ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं, और वे वर्ब जो अपने साथ ऑब्जेक्ट नहीं लेती हैं उनको इंट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। या फिर ऐसे कहो कि वे एक्शंस जो अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर होते हैं उनको ट्रांजिटिव एक्शन कहते हैं, और वे एक्शंस जो अपने ऑब्जेक्ट के ऊपर नहीं होते हैं उनको इंट्रांजिटिव एक्शन कहते हैं। समझ गए? तो यहाँ पे जो भी डेफिनेशन आपको अच्छी लगे वो लिखिएगा, मैं दोनों लिख लिख देता हूं। Verbs which verbs which take an object is called transitive verb. Transitive verb. ठीक है, वे वर्ब जो अपने साथ अपने साथ ऑब्जेक्ट लेती हैं ट्रांजिटिव वर्ब कहलाती हैं, ट्रांजिटिव वर्ब कहलाती हैं। ठीक है, हाँ जी। अब यहां पे लिख लो एक और डेफिनेशन, वे verbs verbs which do not take an object, यहां पे आर कॉल्ड लिख लेना, ठीक है, गलत हो गया है, आर कॉल्ड, ठीक है, ऐसे ही यहां पे are called intransitive verb, intransitive verbs. Way verb, way verb जो ऑब्जेक्ट नहीं लेती इंट्रांजिटिव वर्ब कहलाती हैं। ठीक है मेरे भैया, ये हो गया आपका पार्ट कंप्लीट। बस अभी तक मैंने आपको सिर्फ ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब की डेफिनेशन बताई है कि इंट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है और ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है। अभी मैं आपको कुछ और भी सिखाने वाला हूं। अभी मैं आपको यह सिखाने वाला हूं कि इन दोनों में से जो भी मैंने आपको सिखाया वो क्यों सिखाया है, यानी कि ये आपका, ये भी Active voice है और ये भी। देखो Active voice में आप दोनों में से कोई भी वर्ब यूज कर सकते हैं। Active voice ट्रांजिटिव वर्ब से भी बन जाता है, Active voice इंट्रांजिटिव वर्ब से भी बन जाता है। यानी कि आप यहां पे देखोगे तो ये जो गोइंग वर्ब है ना, इसके बाद में ऑब्जेक्ट नहीं है, यानी कि ये जो गोइंग है ये आपकी इंट्रांजिटिव वर्ब है, इंट्रांजिटिव वर्ब, और यहां पे ऑब्जेक्ट नहीं है, ठीक है ना, यहां पे ऑब्जेक्ट है, यानी कि इस टीचिंग को आप कहोगे क्या, ये आपकी ट्रांजिटिव वर्ब है। ये क्या है, आपकी ट्रांजिटिव वर्ब है, ठीक है, हाँ जी। तो टीचिंग ट्रांजिटिव वर्ब है, गोइंग इंट्रांजिटिव वर्ब है इस सेंटेंस में, इस सेंटेंस में सिर्फ, ठीक है, हाँ जी। तो यहां से अब आपको एक नोट पॉइंट भी लिखना है, यहां से अब आपको एक नोट पॉइंट भी लिखना है। क्या भैया, कि अगर किसी सेंटेंस में Active voice में ट्रांजिटिव वर्ब नहीं है, यानी कि इंट्रांजिटिव वर्ब है, तो अगर आप उस सेंटेंस का वॉइस चेंज करना चाहते हो Active voice से passive voice, तो कभी भी याद रखना इंट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव वर्ब का, का passive voice नहीं बनता, passive voice नहीं बनता। उसका एक रीजन है, उसका एक रीजन अभी आपको थोड़ी देर में पता चलेगा जब मैं आपको बनाना सिखाऊंगा कि एक Active voice से passive voice कैसे बदलते हैं, ठीक है। ये चीज अभी आपको समझ में आएगी थोड़ी देर बाद कि इंट्रांजिटिव वर्ब का passive voice क्यों नहीं बनता, अभी मैं सिखाऊंगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। अभी थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा कि इंट्रांजिटिव वर्ब का passive voice क्यों नहीं बनता, सर ऐसा क्या है। तो चलिए इसके तुरंत बाद हम लोग बात कर लेते हैं एक और पॉइंट की। तीसरी चीज, तीसरी चीज यहां पे, यहां आपको क्या करना है, how to change a, how to change, how to change voice, how to change active voice into passive voice, into passive voice.
How to change active voice into passive voice. अगर आप एक Active voice को passive voice में बदलना चाहते हैं तो कैसे चेंज करते हैं? यहां आपको क्या करना है, एक हेडिंग बनानी है, there are, there are five to six points, five to six points to be remembered, points to be remembered, remembered. देखिए जरा, देखो भाई, आपको मैं पांच से छह ऐसे पॉइंट्स बताने वाला हूं जो आपको याद रखने हैं, ठीक है। जैसे पहले तो मैं एग्जाम्पल यहां पे लिख देता हूं, सबसे पहले तो मैं यहां पे एग्जाम्पल लिख रहा हूं। जैसे मैंने कहा Mohan, Mohan was doing his work, ठीक है, एक सेंटेंस है। अब मैंने कहा कि भैया इसका passive voice बदलिए जरा, ठीक है, ये आपका Active voice है, ये आपका क्या है, Active voice है। कैसे पता चला, देख लो भाई, साफ साफ लिखा हुआ है। ये आपका मोहन सब्जेक्ट है और डूअर है, ठीक है। ये आपकी ऑक्सिलरी वर्ब है यानी कि हेल्पिंग वर्ब है, ये आपकी मेन वर्ब है यानी कि एक्शन है, और ये आपका पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट है, ठीक है। और ये मेन वर्ब में कौन सी है, ट्रांजिटिव वर्ब है। तो इस एक्शन को इसी के द्वारा किया जा रहा है यानी कि Active voice. अब आपको इसका बनाना है passive voice. क्या बनाना है मेरे भाई, passive voice. तो देखो सबसे पहला काम करते हैं हम इस Active voice के ऑब्जेक्ट को तो लिख देते हैं सब्जेक्ट की जगह पर, सब्जेक्ट को लिख देते हैं ऑब्जेक्ट की जगह पर, ठीक है। मेन वर्ब को लिख देते हैं मेन वर्ब की जगह पर, हेल्पिंग वर्ब को लिख देते हैं हेल्पिंग वर्ब की जगह पर, लेकिन थोड़ा सा चेंज करके, हल्का हल्का सा चेंज करके। जैसे देखो यहां पर जो his work है, ठीक है, हाँ जी, यहां पे जो his work है, देखो यहां पे ना मोहन की जगह पे यू लिख दो, ठीक है, प्लूरल बना लो, तब थोड़ा और अच्छे से समझ में आएगा। यू, यू वर ऐसे लिख दो, यू वर, या फिर इज कर, आर कर लो, अच्छे से समझ में आएगा रिलेटिवली। तो देखना जरा मेरी बातों को ध्यान से सुनना। हमने his work को यहां पे लिख दिया, ये मतलब यहां पे आपका एक नया सब्जेक्ट आ गया, ठीक है। सब्जेक्ट की जगह सब्जेक्ट आ तो गया है लेकिन नया सब्जेक्ट आ गया, ऑब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट आ तो गया लेकिन नया ऑब्जेक्ट आ गया। तो यहां पर हम लिखेंगे न्यू ऑब्जेक्ट या न्यू सब्जेक्ट। ये कौन सा सब्जेक्ट है मेरे भाई, ये न्यू है, ये आपका न्यू सब्जेक्ट आ गया, पहले पुराना था। ये सब्जेक्ट एग्जैक्टली यहां नहीं आया, ये तो उधर चला गया लेकिन वहां से इधर आ गया, तो न्यू सब्जेक्ट हो गया। यहां पर भी आपके पास ऑब्जेक्ट तो है, यहां पर भी देखो इस सेंटेंस का ऑब्जेक्ट तो है, बट ये जो ऑब्जेक्ट है ना ये भी नया है, ये पहले वाला नहीं है, ये भी न्यू है। पहले यहाँ पे ऑब्जेक्ट his work था लेकिन अब यहाँ पे यू आ जाएगा, समझ गए। तो न्यू ऑब्जेक्ट आ गया, न्यू सब्जेक्ट आ गया। तो मेरे भाई कभी भी सेंटेंस के अंदर जो भी सब्जेक्ट के साथ हम वर्ब यूज करते हैं, हेल्पिंग वर्ब, वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही तो यूज करते हैं, सब्जेक्ट के अनुसार ही तो यूज करते हैं। यानी कि जैसा सब्जेक्ट वैसी वर्ब, यानी कि जैसा सब्जेक्ट वैसी वर्ब, ऐसे ही तो यूज करते हैं। ये सिंटेक्स टॉपिक में हम लोग पढ़ के आते हैं, जैसा सब्जेक्ट वैसी वर्ब। तो मेरे भाई जब यहां पे यू था तो हमने आर लगा दिया, अब यहां पे his work हो जाएगा, यहां पे क्या हो जाएगा, his work हो जाएगा। ठीक है, यहां पे लिख ही देता हूं, his work हो जाएगा, यानी कि his work नहीं होगा यार, your work कर लो, सब कुछ चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, यहां पे your work कर लो। तो अब यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे क्या हो जाएगा भैया, यहां पे आपका यू नहीं रहेगा, अब पहले तो यू था, अब यहां पे हो गया your work. क्या हो गया, your work. लेकिन एक बात बताओ, your work तो एक अनकाउंटेबल नाउन है, यानी कि सिंगुलर है। Your work क्या है मेरे भाई, ये तो एक सिंगुलर नाउन है, और यू कैसा है, प्लूरल नाउन है। दे रहे हो मेरी मेरी बातों को ध्यान से सुनना, ये आपका सिंगुलर है, सिंगुलर है क्योंकि ये अनकाउंटेबल है। ठीक है, एक बार फटाफट से मैं रिवाइज करूंगा, टेंशन मत लेना। देखो जरा, हमने कहा कि भैया ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना दिया, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना दिया, मेन वर्ब की जगह मेन वर्ब लिख दी और ऑक्सिलरी वर्ब की जगह ऑक्सिलरी वर्ब लिख दी। लेकिन अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा बदलाव हुआ है। क्या बदलाव हुआ है देखो, सबसे पहला पॉइंट, आपको पांच छह पॉइंट याद रखने ना। पहला पॉइंट कौन सा याद रखना है, देखो पहला पॉइंट, हम सब्जेक्ट को तो बना देते हैं मेरे भाई ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट को बना देते हैं सब्जेक्ट, ये याद रखना। पहला पॉइंट तो सबसे पहले हमें ये करना है। दूसरा पॉइंट क्या करना है मेरे भाई, यहां पे सारी चीजें मैंने लिख रखी हैं। मेन वर्ब की जगह मेन वर्ब आ जाएगी, ठीक है, हेल्पिंग वर्ब की जगह हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी, ठीक है, ऑब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्ट आ गया, नया ऑब्जेक्ट नया सब्जेक्ट, सब कुछ नया। लेकिन याद रखना ऊपर वाले में सब्जेक्ट you था इसलिए आर आ गया, लेकिन यहां पे your work आ गया तो अब आर नहीं आएगा। इसका मतलब है ऑक्सिलरी वर्ब तो आएगी बट अप्रोप्रिएट ऑक्सिलरी वर्ब आएगी। कैसी भाई, अप्रोप्रिएट ऑक्सिलरी वर्ब, यानी कि नया सब्जेक्ट है तो नई हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी। ठीक है मेरे भाई, समझ में आ रही है बातें? नहीं आ रही है तो समझा दूंगा, एक मिनट रुक जाओ, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी है। अब यहां पे आपने देखा, यहां पे आपने देखा मेन वर्ब तो आ गई, लेकिन इस मेन वर्ब की देखो Active voice में आप कोई सी भी फॉर्म लगाओ, चाहे Active voice में फर्स्ट फॉर्म लगाओ, सेकंड फॉर्म लगाओ, थर्ड फॉर्म लगाओ, आईएनजी फॉर्म लगाओ, कुछ भी लगा सकते हैं, लेकिन passive voice के अंदर सिर्फ थर्ड फॉर्म ही आएगी। और यहां पर जो भी नया ऑब्जेक्ट आया है आपने सब्जेक्ट, इसको हम प्रेपोजिशन बाय से जोड़ देते हैं। इसमें आपको प्रेपोजिशन बाय जरूर लगानी पड़ेगी, याद रखना, यहां पे बाय आपको लगाना पड़ेगा। और मेन वर्ब और ऑक्सिलरी वर्ब के बीच में आपको एक वर्ब अपनी तरफ से ऐड करनी पड़ेगी, बी वर्ब, ये आपको अपनी तरफ से ऐड करनी पड़ेगी जरूरत पड़ने पे, अगर इसकी जरूरत है तो, क्योंकि बिना बी वर्ब के सेंटेंस passive voice में नहीं बनता।
अगर passive voice बनाना चाहते हैं तो उसके अंदर बी वर्ब का होना कंपलसरी है, कंपलसरी है, समझ गए? हाँ जी, तो यहां पे आप देखोगे your work, इसके बाद आर आ रहा था यू के अकॉर्डिंग, लेकिन यहां पे आर नहीं आएगा, यहां पे इज आएगा, क्योंकि your work जो है वो क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, सिंगुलर नाउन है। उसके बाद आप जैसे यहां पे डूइंग है तो डूइंग की जगह आपने डन कर दिया, ठीक है, थर्ड फॉर्म आ गई। लेकिन अब यहां पे भाई आईएनजी लगा हुआ था ऊपर, तो आईएनजी लगाए तो आईएनजी कहां चला गया? जाना कहीं नहीं है, कोई चीज हम खोएंगे नहीं, हर चीज की वैल्यू होती है, तो ऐसे ही नहीं जाने देंगे, ठीक है ना। तो यहां पे आपने your work के हिसाब से इज लगा दिया, डू की जगह आपने डन कर दिया, थर्ड फॉर्म आनी आनी है। तो अब आईएनजी को कहां लगाओगे? तो आईएनजी को लगाने के लिए हमें बी वर्ब चाहिए, यानी कि बिना बी वर्ब के आप passive voice नहीं बना सकते, बिना बी वर्ब के आप passive voice नहीं बना सकते, याद रखना इस बात को, समझ गए? हाँ जी। अब इसके बाद यहाँ पे थर्ड फॉर्म आ गई, अब आपने प्रेपोजिशन बाय लगा दिया, उसके बाद ऑब्जेक्ट लगा दिया। ऑब्जेक्ट क्या था? यू। यू सब्जेक्टिव केस में भी यू ही रहता है, ऑब्जेक्टिव केस में भी यू ही रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे हाँ जी, your work is being done by you. अब आप देख लो इस सेंटेंस में जो सब्जेक्ट है ये रहा your work. क्या your work काम को कर रहा है? इस काम को कर रहा है, ये मेन वर्ब है, एक्शन है। अब ये जो सब्जेक्ट है इस एक्शन को नहीं कर रहा, इसका मतलब है ये है आपका नॉन डूअर। क्या हो गया मेरे भाई? सब्जेक्ट तो है बट ये नॉन डूअर है, नॉन डूअर है। और जब ये नॉन डूअर होगा इसका मतलब है कि इस काम को इसके द्वारा नहीं किया जा रहा है, इसका मतलब अब ये सेंटेंस passive voice हो गया, Active voice नहीं रहा। ये क्या हो गया? Passive voice हो गया। क्या हो गया भैया? Passive voice हो गया। ये Active voice है, ये passive voice है, बना दिया। अब इसमें आपको जरूरत पड़ेगी कि ट्रांजिटिव वर्ब इंट्रांजिटिव वर्ब का जो मैंने कॉन्सेप्ट समझाया था, यहां पे जो डू है ना ये आपकी ट्रांजिटिव वर्ब है, क्योंकि इसके बगल में इसका ऑब्जेक्ट लगा हुआ है, ये काम इस ऑब्जेक्ट के ऊपर हो रहा है। लेकिन इसीलिए तो हमने इसका passive voice बना लिया। इससे ये पता चल रहा है कि इंट्रांजिटिव वर्ब अगर यहां पे होती जिसका ऑब्जेक्ट नहीं होता, तो जब यहां ऑब्जेक्ट ही नहीं होता तो हम ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाते कैसे, सब्जेक्ट कहां से लाते? जिस वर्ब का ऑब्जेक्ट ही नहीं है Active voice में उसका passive voice इसीलिए नहीं बनेगा क्योंकि हमें passive voice बनाने के लिए सबसे पहले ऑब्जेक्ट की जरूरत पड़ती है। ऑब्जेक्ट को ही तो सब्जेक्ट बनाओगे, है कि नहीं? और इंट्रांजिटिव वर्ब के पास ऑब्जेक्ट होता नहीं है, इसका मतलब उसका passive voice ही नहीं बनेगा। तो यहां पे आपको बात समझ में आ रही होगी कि इंट्रांजिटिव वर्ब का passive voice क्यों नहीं बनता। जैसे गोइंग के बाद यहां पर, अब यहां पे school is being gone by he him, ऐसे होगा, स्कूल उसके द्वारा जाया जाता है, बना लोगे इसका passive voice, school is being gone by him, गलत नहीं हो जाएगा, अजीब सा नहीं लगेगा, क्योंकि ये जो स्कूल है वो इस वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं है। हाँ, इसका बना सकते हैं they are taught by him, इसका passive voice बना सकते हैं। देखो इसका बना सकते हैं they Are taught by him. अभी ये पूरा नहीं हुआ है बाद वाला, अभी रुक जाना। इसका भी बना सकते हैं, इसका नहीं बना सकते, इसका कोई पैसिव नहीं बन सकता, ठीक है, इसका तो बना ही नहीं सकते, ठीक है, इसका तो बना दिया, इसका नहीं बना सकते। अभी थोड़ा सा आगे चलो वरना भटक जाओगे। इसमें छह पॉइंट समझ लो। पहला पॉइंट तो है भैया सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना होगा। दूसरा है कि मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म कंपलसरी है in passive voice. Passive voice के अंदर आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी ही पड़ेगी, अदरवाइज मामला गंभीर हो जाएगा। तीसरा पॉइंट समझ लो। तीसरा पॉइंट है appropriate auxiliary verb. Appropriate auxiliary verb, auxiliary, auxiliary verb तो जानते ही हो, auxiliary verb is used in passive voice. अगर आप passive voice बनाना चाहते हैं तो passive voice के अंदर अप्रोप्रिएट ऑक्सिलरी वर्ब का यूज करना कंपलसरी है। यानी कि पहले आर आ रहा था और यहां पे इज लगा दिया, लेकिन एक बात बताओ, क्या हम यहां पे आर लगाया है, यहां पे इज, क्या हम यहां पे वॉज नहीं लगा सकते? क्या हम यहां पे वॉज नहीं लगा सकते सर? ये भी तो सिंगुलर है, ये भी सिंगुलर है, लेकिन यहां वॉज नहीं लगा सकते क्योंकि यहां पे जो आर है ना, इसका टेंस है प्रेजेंट। टेंस कितने होते हैं? तीन। अगर प्रेजेंट में Active voice है तो passive voice भी प्रेजेंट में ही बनेगा, पास्ट में नहीं बनेगा। ये नरेशन में होता है कि टेंस चेंज कर दो, Active voice में passive voice में ऐसा नहीं होता कभी भी। तो यहां पे चौथा पॉइंट याद रखना, कभी भी passive voice का टेंस चेंज नहीं करते हैं। Active voice जिस टेंस में होगा passive voice भी उसी टेंस में होगा, ठीक है, याद रखना। Tense will not be changed, tense will never be changed, never be changed in passive voice. याद रखना कि अगर आप passive voice बना रहे हो तो passive voice बनाने के लिए आप टेंस कभी भी चेंज नहीं करोगे। Active voice जिस टेंस में होगा, प्रेजेंट है तो प्रेजेंट, पास्ट है तो पास्ट, फ्यूचर है तो फ्यूचर, टेंस कभी चेंज नहीं करते। हाँ, ऑक्सिलरी वर्ब चेंज चेंज करते हैं, वो भी क्यों? क्योंकि सब्जेक्ट चेंज हो जाता है इसलिए। तो अगर सब्जेक्ट you है और उसकी जगह आपने क्या लगा दिया, वर्क लगा दिया, तो वर्क अनकाउंटेबल सिंगुलर है, ये प्लूरल था, तो यहां पे आर आ रहा तो हम यहां इज कर सकते हैं, लेकिन वॉज नहीं कर सकते क्योंकि टेंस चेंज हो जाएगा। पांचवा पॉइंट क्या होता है भैया? पांचवा पॉइंट होता है कि हमने इसमें बी वर्ब अपनी तरफ से घुसेड़ दी, क्यों? क्योंकि इसकी जरूरत थी। आईएनजी कहां लगाते, मेन वर्ब की तो थर्ड फॉर्म लगा दी, तो जरूरत पड़ने पे बी वर्ब का यूज किया जाता है, ठीक है। हाँ, be verb is compulsory, be verb compulsory होती है in passive voice. Passive voice के अंदर बी वर्ब का होना कंपलसरी है। Without be verb we can't make a passive voice. हम कभी भी बिना बी वर्ब के passive voice नहीं बना सकते, याद रखना। बिना बी वर्ब के कोई passive voice नहीं बनता है, इस चीज को नोट कर लेना। बिना बी वर्ब के passive voice नहीं बनता है, किसी ना किसी फॉर्म में बी वर्ब वहां पे होगी जरूर। मैं भी बता दूंगा कि बी वर्ब क्या होती है, ठीक है ना, सब बता दूंगा, टेंशन मत लेना। छठवां पॉइंट क्या होगा भैया, देख लो।
ऑब्जेक्ट को बाय से जोड़ दिया जाता है, बाय प्लस ऑब्जेक्ट, ये होता है आपका 99% तक। एक परसेंट सिचुएशन में बाय की जगह कोई दूसरी प्रेपोजिशन भी आ जाती है, जैसे कि इन, ऑन, एट, विद, ये भी प्रेपोजिशन आ सकती हैं, ठीक है। ये एक परसेंट सिचुएशन में आ सकता है, मतलब फिक्स प्रेपोजिशन के केस में क्या होता है, कोई दूसरी प्रेपोजिशन के बाद में भी ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है, लेकिन ज्यादातर बाय प्लस ऑब्जेक्ट होता है। तो पहला पॉइंट है सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बना दो, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट। दूसरा है कि मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी है passive voice के अंदर। तीसरा है कि ऑक्सिलरी वर्ब चेंज करनी है, अप्रोप्रिएट ऑक्सिलरी वर्ब। अप्रोप्रिएट का मतलब होता है उचित, अप्रोप्रिएट का मतलब होता है मेरे भाई उचित, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, नए सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। टेंस बिल्कुल भी चेंज नहीं होना चाहिए। बी वर्ब का आना कंपलसरी है किसी भी फॉर्म में। अभी मैं आपको बता देता हूं बी वर्ब की फॉर्म्स। बी वर्ब की फॉर्म्स में यहां पे लिख देता हूं, ठीक है। देखो जरा, बी वर्ब जो होती है ना वो कौन कौन सी होती है। बी वर्ब को आप मेन वर्ब की तरह भी यूज कर सकते हैं और हेल्पिंग वर्ब की तरह भी यूज कर सकते हैं। देखो जरा, अगर बी वर्ब को आप हेल्पिंग वर्ब की तरह, मेन वर्ब की तरह यूज कर रहे हो तो फर्स्ट फॉर्म होती है बी या एज या आर या एम, ठीक है, हाँ जी। और सेकंड फॉर्म होती है वॉज या वर, थर्ड फॉर्म होती है बीन और आईएनजी फॉर्म होती है बीइंग, ठीक है, हाँ जी। और ऑक्सिलरी वर्ब की तरह यूज करोगे तो एज, आर, एम प्रेजेंट में, वॉज और वर पास्ट में, ठीक है मेरे भाई। ये आपकी फर्स्ट फॉर्म हो गई, ये आपकी सेकंड फॉर्म हो गई, ये आपकी थर्ड फॉर्म हो गई, ये आपकी आईएनजी फॉर्म हो गई, ठीक है। ये आपकी ऑक्सिलरी वर्ब हो गई, इसके बगल में मेन वर्ब जरूर लिखी होगी, याद रखना। इसके बगल में भी मेन वर्ब लिखी होगी, जरूर याद रखना। आईएनजी फॉर्म में हो सकती है या थर्ड फॉर्म में हो सकती है, वो डिपेंड करता है कि Active voice है या passive voice. ये आपकी हेल्पिंग वर्ब है लेकिन प्रेजेंट की, ये आपकी हेल्पिंग वर्ब है लेकिन पास्ट की। अब आप कहोगे कि सर फ्यूचर नहीं होता क्या इनका? फ्यूचर होता है ना, फ्यूचर की जो भी ऑक्सिलरी वर्ब्स होती हैं वो सारी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स में चली जाती हैं, ठीक है ना। तो बी वर्ब की कोई सी भी फॉर्म अगर passive voice में है तब तो passive voice है, और अगर कोई ऐसा दावा करता है कि सर इस सेंटेंस के अंदर कोई भी बी वर्ब नहीं है और फिर भी ये passive voice है, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। देखो यहाँ पे बी वर्ब है, एक तो ये रही, दो भी हो सकती है, जैसे ये भी है बी वर्ब और ये भी है। दो इसलिए हो सकती है क्योंकि जब आईएनजी लगाना है तो उसके लिए हमें बी वर्ब की जरूरत पड़ती है, तो दोनों भी आ सकती हैं। लेकिन एटलीस्ट एक, चाहे वो ऑक्सिलरी वर्ब के फॉर्म में हो, चाहे वो आईएनजी के फॉर्म में हो, चाहे वो फर्स्ट फॉर्म के फॉर्म में हो, किसी भी फॉर्म में हो, बी वर्ब का आना कंपलसरी है, याद रखना, ठीक है भाई। चलो अब एक दो एग्जाम्पल देख लो, लेकिन एग्जाम्पल देखने से पहले यहाँ पे एक चीज और देखनी पड़ेगी आपको, ठीक है। एग्जाम्पल देख लेते हैं, फिर मैं आपको कुछ चीजें बताऊंगा। जैसे मैंने यहाँ पे एक सेंटेंस लिखा, एक सेंटेंस आपको चेंज करके बताना, ठीक है। जैसे मैंने एक सेंटेंस लिखा, they they were they were playing, they were playing cricket. तो एक तो ये जनरली मैंने ऐसे सेंटेंस पूछ लिया है, दूसरा इसमें इसके पूछने का एक पर्पस भी है। आपने ये तो पता कर लिया कि सर ये Active voice है, और अगर जिसने नहीं पता करा, सर मुझे नहीं पता चला ये Active voice है कि passive voice, मुझे कैसे पता चलेगा? देख लो भाई, ये आपका सब्जेक्ट है, ये आपकी ऑक्सिलरी वर्ब है, ये आपकी मेन वर्ब है और ये आपका ऑब्जेक्ट है। क्योंकि ये जो एक्शन है वो दे के द्वारा किया जा रहा है और इसके ऊपर हो रहा है, यानी कि ये खेल रहे हैं और क्या खेल रहे हैं, क्रिकेट। अच्छा सर, इसमें एक चीज नहीं पता चली, क्या चीज? सर हमें ये कैसे पता चलेगा कि ये सब्जेक्ट डूअर है या नॉन डूअर, ये कैसे पता चलेगा? ये बहुत अच्छी चीज है, एक इंपॉर्टेंट सी चीज सिखाता हूं कि सर हाँ, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट का कैसे पता चले, ऑब्जेक्ट को कैसे पहचाना है, यानी कि जैसे ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को कैसे पहचानोगे, यानी कि कोई भी नाउन है, मान लीजिए एक नाउन जो है वो आपका ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, एक जो नाउन है वो आपका एडवर्ब भी हो सकता है, एडवर्ब भी हो सकता है, ठीक है। जैसे हमने कहा कि they are, they are going, going to school. अब आप देखोगे यहां पे they are going to school का मतलब हो गया कि ये जो स्कूल है ये भी तो नाउन है, ये स्कूल जो है ये भी तो नाउन है, है कि नहीं? और यहां पे जो क्रिकेट है ये भी नाउन है, भाई क्रिकेट भी नाउन है और स्कूल भी नाउन है। अब यहां पे जो क्रिकेट है वो ऑब्जेक्ट है, लेकिन यहां पे जो स्कूल है वो ऑब्जेक्ट नहीं है, है कि नहीं? ये ऑब्जेक्ट नहीं है, ये क्या है, ये एडवर्ब है। तो इससे ये पता चल रहा है कि एक स्कूल जो है, यानी कि एक नाउन जो है वो एडवर्ब का भी काम कर सकता है और नाउन का भी। लेकिन कब एडवर्ब का काम करता है? जब वो प्रेपोजिशन के बाद में नाउन लिखा होता है, है ना? और ऑब्जेक्ट का काम करता है जब वो वर्ब के बाद लिखा होता है, है कि नहीं? ये ऑब्जेक्ट बन गया। लेकिन इसमें भी आपको मैं तरीका बता देता हूं बहुत अच्छा सा, कैसे पहचाना है कि कब ये ऑब्जेक्ट होता है कब ये ऑब्जेक्ट नहीं होता है। अगर कोई नाउन है, अगर कोई नाउन है, आप नाउन से सवाल करिए या फिर वर्ब से सवाल करिए, आप उस वर्ब से क्वेश्चन कीजिए। क्या कीजिए मेरे भाई? क्वेश्चन कीजिए। और क्वेश्चन करने के बाद आपको जवाब मिल जाएगा। किस चीज का जवाब चाहिए आपको? देखो जरा, अगर आपको जवाब मिलता है कौन, कौन, कौन या किसे या क्या, अगर क्या का जवाब मिल जाए या कौन का जवाब मिल जाए, ठीक है, ठीक है, क्या, कौन और किसे, क्या, कौन या किसे, इसका अगर आपको जवाब मिल गया, इसका का जवाब अगर आपको मिल जाता है, इसका मतलब वो आपका ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। और अगर आपको जवाब मिल रहा है कहां या फिर कब या फिर कैसे या फिर क्यों, ठीक है, या फिर क्यों नहीं, जो भी है, अगर इन सब के जवाब मिल रहे हैं, इसका मतलब अब ये जो आपका जवाब होगा, इनका जो जवाब आपको मिलेगा वो आपका एडवर्ब होगा, वो आपका एडवर्ब होगा। जैसे आप देखो कि वे जा रहे हैं, कौन? वे, इधर इधर ऑब्जेक्ट जवाब देगा, वर्ब ही जवाब देगी जो एक्शन ऑब्जेक्ट पे हो रहा है। वो क्या जा रहे हैं? स्कूल जा रहे हैं। क्या जा रहे हैं? स्कूल नहीं, नहीं मिल रहा, मना, मजा नहीं आ रहा। कैसे जा रहे हैं, सॉरी किसे जा रहे हैं या क्या जा रहे हैं, नहीं पता चल रहा। इन तीनों में से एक भी जवाब नहीं है। यहां पे है कहां का जवाब, कहां जा रहे हैं भैया? स्कूल। आ हा हा, मिल गया। वो कहां जा रहे हैं? स्कूल, यानी कि एडवर्ब है। और इनका नाम होता है जैसे एडवर्ब ऑफ प्लेस। अगर आपको कहां का जवाब मिल जाए यानी कि प्लेस बता रहे हैं, तो इसका नाम हो जाएगा एडवर्ब ऑफ प्लेस। कब जा रहे हैं, टाइम बता रहा है, एडवर्ब ऑफ टाइम। कैसे जा रहे हैं, रीजन बता रहा है, मतलब तरीका बता रहा है, मेथड या मैनर, तो इसको कहेंगे एडवर्ब ऑफ मैनर। इसको क्यों, ये होता है एडवर्ब ऑफ रीजन, रीजन बता रहा है, ये बता रहा है तरीका यानी कि manner. Adverb of place, adverb of time, adverb of manner, adverb of reason, ये आपके ऑब्जेक्ट हो जाते हैं। जैसे कि ऊपर वाले में देखो कि वो खेल रहे हैं, क्या खेल रहे हैं? क्रिकेट खेल रहे हैं, मिल गया जवाब, यानी कि cricket is the reply of क्या, इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट हो गया, ये ऑब्जेक्ट बन गया। तो इसका passive voice बन जाएगा क्योंकि इसमें ऑब्जेक्ट है, इसका नहीं बनेगा क्योंकि इसमें ऑब्जेक्ट नहीं है। ये इंट्रांजिटिव वर्ब है, ये क्या है? इंट्रांजिटिव वर्ब, ये क्या है? इंट्रांजिटिव वर्ब है। इसका मतलब क्या हो गया? सिंपल, इसका मतलब ये हो गया मेरे भाई कि इसका passive voice नहीं बनेगा, इसका passive voice नहीं बनेगा, नो पैसिव, इसका कोई पैसिव नहीं बन सकता, समझ गए? इसका कोई पैसिव नहीं बन सकता। इसका बन जाएगा, बनाओ, इसका बन जाएगा भैया। क्रिकेट को लिख लो इधर, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाओ, क्रिकेट। अब यहां फिर वर्ब की जगह क्या हो जाएगा? वॉज, क्योंकि क्रिकेट सिंगुलर है, दे प्लूरल है, वॉज। यहां पे इज आएगा क्या? नहीं, टेंस कभी चेंज नहीं करते, पास्ट है तो पास्ट ही रहेगा। इसके बाद आप देखोगे यहां पे प्लेइंग थर्ड फॉर्म आनी चाहिए तो प्लेड हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे भाई? प्लेड हो जाएगा। अब प्लेड तो थर्ड फॉर्म आ गई, लेकिन यहाँ पे आईएनजी भी तो लगाना पड़ेगा, तो आईएनजी को किस में लगाएंगे? फिर बी में लगाएंगे, क्योंकि बी वर्ब हमारे पास एक्स्ट्रा है लगाने के लिए। Cricket was being played by by them, बन गया भैया passive voice.
ये बन गया आपका passive voice, ठीक है, ये बन गया आपका passive voice. समझ में आ गई बात? शाबाश। तो हर एक छोटी चीज जो भी आपको passive voice से रिलेट करती हुई नजर आ रही है वो मैंने यहाँ पे सारी चीजें सिखा रखी हैं। अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बाकी है जो मुझे सिखाना है कि how to change. यहां पे एक चीज और आपको समझनी है, how to change, how to change. जो सबसे ज्यादा दिक्कत आपको आने वाली वो कहां आने वाली है, how to change appropriate auxiliary verb, appropriate auxiliary verb, ठीक है, यानी कि पूरा ही लिख देता हूं, अप्रोप्रिएट ऑक्सिलरी, ये कैपिटल लेटर को इग्नोर करना, ठीक है, मैं जानबूझ के लिख रहा हूं, अप्रोप्रिएट ऑक्सिलरी वर्ब। ये मत कहना कि सर बीच में आ, आ, क्या लिख देते हैं, ये कैपिटल लेटर से स्टार्ट कर देते हैं, ये तो होता ही नहीं। अरे भाई ये मैंने खुद जानबूझ के लिखा है ताकि उसको हाईलाइट कर सकूं, ठीक है, अप्रोप्रिएट ऑक्सिलरी वर्ब, ताकि तीन लेटर आपके हाईलाइट हो जाए, ठीक है ना। तो यहां पे मान लीजिए कोई अप्रोप्रिएट ऑक्सिलरी वर्ब आपको चेंज करनी है, तो देखो भाई Active voice से passive voice में चेंज करना कैसे, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखना। Active voice से passive voice में अगर आपको चेंज करना है तो कैसे करते हैं, बहुत सिंपल सी चीज बता देता हूं, ठीक है। अरे या तो आपका Active voice होगा प्रेजेंट में, या होगा पास्ट में, या फिर होगा फ्यूचर में। या तो आपका Active voice किस में होगा भैया, प्रेजेंट में होगा, या फिर पास्ट में होगा, या फिर फ्यूचर में होगा, है कि नहीं। तो अब आप देखो जरा, या तो प्रेजेंट होगा या पास्ट होगा या फ्यूचर होगा। मान लीजिए प्रेजेंट में, तो कैसे चेंज करेंगे? प्रेजेंट में भी चार टाइप के सेंटेंस होते हैं, या तो इंडेफिनिट या कॉन्टिन्यूअस, ठीक है, या फिर परफेक्ट हैज और have plus we three, या फिर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस हैज या फिर have been, been plus verb की आईएनजी फॉर्म, ठीक है मेरे भाई। ऐसे ही पास्ट में देखोगे जरा, यहां पे पास्ट में देखो, या तो इंडेफिनिट सेकंड फॉर्म से बनेगा, या फिर कॉन्टिन्यूअस होगा तो वॉज वर प्लस आईएनजी से बनेगा। इतना तो आता होगा भाई, इतना नहीं आता है कि पास्ट कॉन्टिन्यूअस में हेल्पिंग वर्ब क्या लगती है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में हेल्पिंग वर्ब क्या लगती है, नहीं पता है। हाँ जी, ऐसे ही पास्ट परफेक्ट में क्या होगा, had, had plus V three, और परफेक्ट में क्या होगा, परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में हैड बीन प्लस वर्ब की आईएनजी फॉर्म, ठीक है। ऐसे ही फ्यूचर में देखो, मैं एक दो लिखा देता हूं, विल, विल, सिर्फ विल लिखा देता हूं, ठीक है। विल सेल भी लिख लो यार, विल और सेल दोनों लिख लो, विल और सेल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब याद रखना इसमें क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब जो होती है विल और सेल भी नहीं होती है, सिर्फ विल और सेल नहीं होती है, विल और shall plus plus other modal verbs, जो बाकी की मॉडल वर्ब्स होती है ना वो भी इसी में आती हैं, अदर मॉडल वर्ब्स, जो बाकी की मॉडल वर्ब्स होती है ना वो भी सेम ही पैटर्न फॉलो करती हैं, जैसे can, could, may, might, should, would, इन सब का ऐसे ही यूज होता है, याद रखना, ठीक है ना। तो यहाँ पे विल और सेल सीख लो फिलहाल, विल और सेल प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, विल और सेल कॉन्टिन्यूस में क्या होगा, विल और shall plus be plus verb की आईएनजी फॉर्म, फ्यूचर कॉन्टिन्यूस हो गया। अब फ्यूचर परफेक्ट में क्या होता है, विल हैव या शैल हैव, विल हैव या शैल हैव, विल हैव या शैल हैव, ठीक है, दोनों के साथ हैव लगा लो कॉमनली, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। और परफेक्ट कॉन्टिन्यूस में क्या होता है, विल हैव बीन या शैल हैव बीन, विल या shall plus have been, have been plus verb की आईएनजी फॉर्म, ठीक है मेरे भाई। ये हो गए आपके सारे के सारे, ये Active voice. अब इनका passive voice बनाना है, जरा कैसे बनाएंगे, जरा ध्यान से सुनना, ठीक है। passive voice बनाना है ना, कोई दिक्कत नहीं, मैं बना देता हूँ। देखो हर एक चीज passive voice में ऑक्सिलरी वर्ब कैसे चेंज करते हैं देख लो भाई। देखो, देखिए जरा, अरे देखो, अगर मान लीजिए आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है और उसको passive voice में बदलना है तो आपको हेल्पिंग वर्ब की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि वर्ब की तो थर्ड फॉर्म हो जाएगी, फर्स्ट फॉर्म को तो थर्ड फॉर्म में चेंज कर देंगे, लेकिन अब ऑक्सिलरी वर्ब क्या लगाओगे, तो याद रखना यहां आप लिखोगे इज या फिर आर या फिर एम, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, कि आपके पास सब्जेक्ट क्या है। और जो फर्स्ट फॉर्म है इसको थर्ड फॉर्म में बदल देंगे क्योंकि ये तो कंपलसरी है। अगर इज आर एम ऑलरेडी है तो आईएनजी भी होगा भाई, आईएनजी भी तो होगा कॉन्टिन्यूस में, तो आईएनजी को तो हम लगा देते हैं बी में, और जो फर्स्ट फॉर्म है मतलब जो मेन वर्ब है उसको थर्ड फॉर्म है, और इज आर एम का इज आर एम रहेगा। तो यहां हो जाएगा is are am plus being, plus V three. ऐसे ही अगर हैज हैव है तो क्या करोगे, हैज और हैव का तो हैज और हैव ही रहेगा अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, और वर्ब की थर्ड फॉर्म की वर्ब की थर्ड फॉर्म रहेगी। इसमें तो दोनों चीजें ही हैं, इसको बदलेंगे नहीं, इसको बदलेंगे नहीं। लेकिन हैज हैव प्लस वी थ्री का अगर हैज हैव प्लस वी थ्री ही रहेगा तो इसमें बी वर्ब कहाँ है, बी वर्ब है कहीं पे? यहाँ तो है इज आर एम, बी भी है, इसमें भी इज आर एम है, ये भी बी वर्ब है, लेकिन इसमें नहीं है, तो ये तो passive voice ही नहीं है। तो इसमें हम बीन अपनी तरफ से लगाएंगे क्योंकि परफेक्ट है तो बी की थर्ड फॉर्म हो जाएगी, बीन इसमें लगाएंगे और ये आपका एडजेक्टिव बन जाता है। ये बाद की चीज है, अभी मत समझना आप इसको, अभी भी वर्ब की थर्ड फॉर्म ही समझो। बस आपको ये याद रखना है कि बिना बी वर्ब के passive voice नहीं बनता, इसलिए हमने बीन लगा दिया और हैज हैव के बाद थर्ड फॉर्म आती है। थोड़ा सा इतना, क्योंकि बहुत लंबा प्रोसीजर है, समझने के लिए बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। तो आप इतना समझो कि इसमें बी वर्ब नहीं है इसलिए हमने अपनी तरफ से लगा दी, तभी passive voice बन सकता है, अदरवाइज नहीं। ठीक है, ऐसे समझो। और अगर हैज बीन हैव बीन का अगर आपको passive voice बना रहे हैं तो याद रखना इसका passive voice नहीं बनेगा। उसका एक रीजन बता देता हूं, इसका कोई passive voice नहीं बनेगा। क्यों, नोट करके इधर लिख लो कि यहां पे आपको एक चीज नोट करके लिखनी है कि अगर सेंटेंस के अंदर बी वर्ब ऑलरेडी है, ठीक है, यदि सेंटेंस में यदि सेंटेंस में बी या बीन या बीइंग ऑलरेडी है, ऑलरेडी है तो उसका passive voice नहीं बनेगा, यानी कि उसका passive voice नहीं बनेगा, नो passive voice. तो उसका आपको passive voice नहीं बनाना। अब इसमें देखो बी वर्ब ऑलरेडी है तो हम इसका passive voice नहीं बनाएंगे, जहां जहां होगा। अब देख लो कहां कहां है, इसमें भी है, यानी कि इसका भी passive voice नहीं बनेगा, नो पैसिव। और देख लो कहां कहां है, देखो यहां पर भी है, यहां पर भी है, इनका भी passive voice नहीं बनेगा। ठीक है भाई, नो पैसिव, नो पैसिव, और इसका भी क्या हो जाएगा, नो पैसिव। ठीक है, हाँ जी, चलो बाकी का तो बना सकते हो। अगर मान लीजिए सेकंड फॉर्म है तो इसको कैसे चेंज करेंगे, सेकंड फॉर्म की जगह आप क्या लगाओगे भाई, सिंपली वॉज या वर, ठीक है, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट। और फर्स्ट सेकंड फॉर्म को किस में चेंज कर देंगे, थर्ड फॉर्म में। ऐसे ही वॉज वर प्लस आईएनजी है तो क्या करेंगे भाई, वॉज वर का तो वॉज वर रहेगा, आईएनजी को बी में लगा देते हैं बीइंग, और जो मेन वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म। ठीक है, हेड के साथ थर्ड फॉर्म है, हेड के साथ थर्ड फॉर्म, कोई चेंज नहीं है, लेकिन बस थोड़ा सा चेंज है। यहाँ पे थर्ड फॉर्म भी आएगी, हेड भी आएगा, बस इसमें बीन एक्स्ट्रा लगाना है क्योंकि बिना बी वर्ब के passive voice नहीं बनता है। हेड प्लस वी थ्री का had been plus V three हो जाएगा। आगे देखो मेरे भाई, अगर विल और शैल में से कुछ भी आता है और इसमें बी वर्ब नहीं है तो इसको चेंज तो नहीं कर सकते, ठीक है, हाँ जी, विल और शैल को चेंज तो नहीं कर सकते, लेकिन आपको बी वर्ब तो लगानी पड़ेगी, क्योंकि बिना बी वर्ब के तो passive voice ही नहीं बनेगा। और थर्ड फॉर्म तो आ जाएगी, फर्स्ट फॉर्म की जगह थर्ड फॉर्म हो गई, यहाँ पे बी वर्ब लगानी ही पड़ेगी। ये हो जाएगा will be plus V three, shall be plus V three. इसका बनेगा नहीं, इसका बन जाएगा, परफेक्ट का बन जाएगा। Will plus have plus V three है तो विल या शैल और हैव भी आएगा, हैव भी आएगा, हैव भी आएगा, ये परफेक्ट है। और यहाँ पे जो वर्ब की थर्ड फॉर्म है ये भी आएगी, लेकिन इसमें बी बीन आपको अपनी तरफ से लगाना पड़ेगा, जिसमें नहीं है उसमें लगाना है और जिसमें लगा हुआ है उसका passive voice नहीं बनेगा। बात खत्म। विल हैव बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म या शैल हैव बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पूरा पैटर्न है। एक बार में अगर समझ में नहीं आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है भाई, अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, धीरे धीरे चीजें आती हैं। ऐसा भी नहीं कि आपको एक ही बार में सब कुछ समझ में आ जाएगा। अगर कोई दिक्कत है, चीजें अगर आपको समझ में नहीं आ रही हैं, तो थोड़ा सा क्या करोगे आप, रिवीजन कर लेना, थोड़ा सा एक बार दोबारा से देख लेना, समझ गए। तो इसीलिए तो देखो ये आपको अप्रोप्रिएट ऑक्सिलरी वर्ब चेंज करना मैंने सिखा दिया, ठीक है, हाँ जी, कि ऐसे चेंज करते हैं। अब आप किसी भी एग्जाम में जो एग्जाम्पल में आप इस चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आपने देखा यहाँ पे इसका passive voice बनाया, वर्क का वॉज कर दिया, ठीक है। एक दो और सेंटेंस लिख के बता देता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने कुछ सेंटेंसेस लिख दिए भाई, जैसे मैंने सेंटेंस कहा I I have completed completed my work, ठीक है, हाँ जी। आई वॉज डांसिंग, ठीक है। They they are writing a या राइटिंग देयर स्टोरी, ठीक है, ये ऐसे लिख दो, ही, ऐसे लिखो, he is writing a letter, ऐसे लिख लो, ठीक है, ऐसे ही लिख दिया। एक और लिख दिया, she will she will help me, ठीक है। I have I have been failed. अब देखो सारे के सारे सेंटेंसेस मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं और आपको आराम से पता चल जाएगा कि इसमें करना क्या है। देखो यहाँ पे जो हैव है ये हेल्पिंग वर्ब है, ये मेन वर्ब है और ये आपका ऑब्जेक्ट है, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है।
ठीक है, ये आपका मेन वर्ब है, ये आपकी हेल्पिंग वर्ब है यानी कि ऑक्सिलरी वर्ब, और ये आपका सब्जेक्ट है। तो आप इसका passive voice बना सकते हैं। My work को पहले लिख दो, my work, ठीक है, my work. इसके बाद क्या लगाओगे, हैव है तो हैव। अब देखो ये तो प्लूरल है, मतलब आई के साथ तो हैव आता है, लेकिन my work के साथ में हैज आना चाहिए, तो यहाँ पे हैज लिखोगे। थर्ड फॉर्म का थर्ड फॉर्म रखेंगे, लेकिन इसमें बीन लगाना पड़ेगा, मैंने सिखा दिया है, नहीं है तो देख लो चेक करके। देखो हैज और हैव को कैसे चेंज करते हैं, हैज है plus been plus V three से, सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब लगाएंगे। तो देखो my work singular है, हैज आ गया, बीन आ गया, कंप्लीटेड आ गया, कंप्लीटेड आ गया, ठीक है, कंप्लीटेड बाय मी बन गया passive voice. ठीक है भाई, ये आपका एक्टिव था, Active voice, ये आपका बन गया passive voice. ठीक है, अब आप देखो I was dancing, मैं डांस कर रहा था, तो आप देखोगे ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये क्या है, सब्जेक्ट है, ये आपकी ऑक्सिलरी वर्ब है, ये आपकी मेन वर्ब है, लेकिन ये मेन वर्ब तो है बट इसका ऑब्जेक्ट नहीं है। ऐसा नहीं है, कई बार क्या होता है जैसे, हाँ, तो यहां पे आप देखोगे इसका ऑब्जेक्ट नहीं है। ऑब्जेक्ट कहाँ है भाई, ऑब्जेक्ट कहाँ है, है क्या? नहीं है, ऑब्जेक्ट है ही नहीं। इसका मतलब ये कौन सी वर्ब है, इंट्रांजिटिव वर्ब है, इंट्रांजिटिव वर्ब है। अगर आप इसका passive voice बनाओगे भी तो ऑब्जेक्ट चाहिए, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट की जगह लिखने के लिए, यानी कि इसका कोई passive voice नहीं बनेगा। इसका क्या होगा भाई, एक तो इंट्रांजिटिव वर्ब का passive voice नहीं बनता, यानी कि no passive voice, no passive voice, no passive voice हो गया। अच्छा, he is writing a letter, he is writing a letter, इसका passive voice बनाओ भैया। अ लेटर, सबसे पहले अ लेटर को इधर लिख लो, a letter is being, is being written, written by him, बन गया passive voice. ऐसे इसका बनाओ, she will help me, I, I will का शैल कर दोगे, I shall be लगा दो, बी वर्ब, ठीक है, हेल्प की हेल्प्ड कर दो, हेल्प्ड, आई के साथ शैल आता है, बाय हर, बाय हर, बन गया passive voice. ऐसी देखो यहां पे I have been, अब इसमें बीन ऑलरेडी है, इसमें बीन ऑलरेडी है, यानी कि इसका passive voice नहीं बनेगा। अभी अभी बताया था, जैसे यहां पे देखो बी, यहां पे बीन है, यहां पे बी है, यहां पे बीन है, हैड बीन, यहां पे भी बीन है, हैज बीन, ठीक है, तो इनका passive voice बनेगा ही नहीं, have been आ गया, यानी कि इसका कोई passive voice नहीं बनेगा, नो पैसिव। तो हर चीज आपको यहां से समझ में आनी चाहिए जो कुछ भी मैंने आपको सिखाया है। इससे आपकी ये मान लो 80% प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, 80% प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है जो कुछ भी मैंने इस क्लास में सिखाया है। बाकी की जो चीजें हैं वो हम धीरे धीरे करके सीखेंगे ही, ठीक है भाई। तो बताइए कितने लोगों को ये चीज समझ में आ गई, कितने लोगों को ये वाली चीज समझ में आ गई, कमेंट करो फटाफट से। ये Active voice, ये passive voice.
बताओ, ये हो गए आपके basics of active voice and passive voice finish. उम्मीद करते हैं कि आपको सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ में आ गई, ठीक है। और अगर सब कुछ समझ में आया है, कोई डाउट है, कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करके बताओ, मैं चेक करूंगा, ठीक है, फटाफट से। चलिए तो इस क्लास को यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं अगले सेशन में। Thank you so much, see you in the next session, bye bye, take care, जय हिंद।